हेलो गाइस, स्वागत है एक और मार्केट्स के वीडियो में। आज हम जानेंगे NIFTY Banknifty का सटीक ANALYSIS और जानेंगे कुछ स्टॉक्स इंट्राडे के लिए। थ्री स्टॉक्स लाया हूं मैं आपके लिए। वीडियो को पूरा देखिएगा, आपको वीडियो को बिल्कुल मजा आएगा। वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले चार्ट देखने से पहले मैं आपको बताता हूं कि डाटा क्या है, ऑप्शन डाटा क्या है। और ऑप्शन डाटा है नेगेटिव। यहाँ पे कॉल राइटिंग है, कॉल ओआई है सेवनटीन लाख सिक्सटी सेवन थाउजेंड और पुट राइटिंग है nine ten lakh ninety three thousand. So बड़े लोगों ने क्या किया है, बड़े लोगों ने किया है कॉल राइटिंग। यहाँ पे पुट कॉल रेशियो देखेंगे, सो पुट कॉल रेशियो आपका लगभग अराउंड 0.6 है, डाटा नेगेटिव है, ठीक है। अब और एक और फैक्टर देख लेते हैं कि यूएस का मार्केट पॉजिटिव है। यूएस का मार्केट क्या है, पॉजिटिव है। यूएस 100 पॉजिटिव है, डाउ जोन्स भी लगभग फ्लैट ही है। सो यहाँ पे मिक्स डाटा है, डाटा मिक्स है क्योंकि जो हमारा ऑप्शन का डाटा है वो है नेगेटिव और जो ग्लोबल मार्केट है, सेंटिमेंट है, वो है पॉजिटिव। सो यहाँ पे कल कुछ, और कल फ्राइडे भी है तो मे बी मार्केट इनडिसीजन हो, साइडवेज मार्केट हो सकता है। लेकिन अभी के हिसाब से जो सबसे ज्यादा डिस्टेंस है वो है 41,000 पे बैंक निफ्टी में। सो, और यहाँ पे एक है इनसाइड कैंडल, अगर आप देखेंगे तो। सो, यहाँ पे कुछ लेवल्स मैं आपको बता देता हूँ क्या क्या हो सकता है। एंड uh, अगर आप टेलीग्राम को, आज मैंने लाइव स्ट्रीम किया था, मेरा आवाज भी बैठ चुका है। 10 सेकंड में स्टूडेंट्स जो हैं 10 सेकंड में प्रॉफिट कमा रहे हैं स्कैल्पिंग से, 90 पॉइंट्स इन जस्ट 6 सेकंड्स, मतलब कमाल हो गया ये, मतलब सबसे फास्टेस्ट है। तो जो मैंने स्ट्रेटजीज बताई है कोर्स में, कमाल का स्ट्रेटजीज है, एक नहीं दो नहीं, आपको 10 स्ट्रेटजीज मिलेंगी, प्लस बीटीएसटी भी मिलेगा। और अभी हमारा बीटीएसटी क्या बोल रहा है कि प्राइस भले ही डे हाई पे क्लोज हुआ है, लेकिन जो पुट कॉल रेशियो है वो नेगेटिव है, तो बीटीएसटी कॉल साइड में नहीं जाना चाहिए। इस कोर्स में आपको ये बिल्कुल एब्सोल्युटली फ्री में मिलता है। कोर्स का प्राइस ऑलमोस्ट आपका एक एसएल के बराबर है, 1499, आज सौ हंड्रेड रुपीज ऑफ भी है। सो कोर्स लेना मस्ट है, इसमें आपको बहुत सारी स्ट्रेटजीज मिलती हैं। प्लस मैंने आपको यूट्यूब पे लाइव, यूट्यूब पे मैंने लाइव दिखाया था कैसे 1 मिनट को यूज करते हैं, आप उसको जाके देखिएगा। यहाँ पे मैंने 40 सेकेंड्स में लगभग निफ्टी में ऑलमोस्ट आपका यहाँ पे 17 पॉइंट्स हैं, ये भी कैसे कैप्चर किया मैंने, ये मैंने आपको बताया है। सो बहुत कुछ है एंड uh, आपको ये लेना चाहिए एंड बिल्कुल आपको बिल्कुल प्रॉफिट होगा। सारे लॉस जो आप रिकवरी के बारे में सोचते हैं, सबसे पहले सब लोग यही सोचते हैं कि सर हमारा कोर्स का पैसा रिकवर हो जाए, एब्सोल्युटली वन ट्रेड में ही हो जाएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं, आवाज बैठ गया मेरा। सो यहाँ पे साफ साफ दो लेवल्स नजर आ रहे हैं। अब हम 50 मिनट्स के चार्ट पे जाएंगे। तो यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे निफ्टी का है एक रेजिस्टेंस, निफ्टी बैंक का है रेजिस्टेंस, कहाँ पे है 41,000, एक स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस है। अगर गैप अप खुल गया डायरेक्ट तो हम एक्चुअली में पुट ले सकते हैं, बस हमें चाहिए एक रेड कैंडल। अगर मार्केट गैप अप होता है और कुछ रेड कैंडल बनाता है, बेरिश कैंडल बनाता है, बेरिश मारा बुजुर्ग कैंडल बनाता है 5 मिनट्स के टाइम फ्रेम पे, 15 मिनट्स के टाइम फ्रेम पे, तो आप पुट ले सकते हैं, क्योंकि जो 41,000 कॉल राइटर्स डिफेंड करेंगे।
जो मैं स्ट्रीमिंग कर रहा था तो मैंने जाते जाते बोला था कि भाई यहाँ पे फोर्टी थाउजेंड पे पुट राइटर्स हैं और हीरो जीरो जब तक ये ब्रेक नहीं करेगा तब तक नहीं करना चाहिए। तो उन लोगों ने क्या किया, पोजीशन डिफेंड किया पुट राइटर्स ने और मार्केट को शूट अप किया। एक्सपायरी में आपका सी हीरो जीरो हुआ। ये भी मैं आपको स्ट्रीम खत्म होते होते बताया था, उसको देख लीजिएगा। सो, यहाँ पे क्या है, यहाँ पे मार्केट बाय ऑन डिप्स भी है, सेल ऑन राइज भी है, यानी कि कल का मार्केट साइडवेज हो सकता है। अगर मार्केट 41,000 को ब्रेक करेगा तब आप सी ले सकते हैं। 41,000 के ऊपर मार्केट सस्टेन होना ही चाहिए, होना चाहिए मतलब क्योंकि वहां पे है अच्छी खासी कॉल राइटिंग और ये सेलर्स हार नहीं मानेंगे क्योंकि वहां पे लगभग ट्रिपल है, ठीक है, ट्रिपल कॉल राइटिंग है, तो वो तो बोलेंगे कि भाई हम तो डिफेंड करेंगे इसको। तो यहाँ पे जब तक 41,000 के ऊपर सस्टेन नहीं करता, जब तक कॉल राइटर्स भागेंगे नहीं, बड़े प्लेयर्स नहीं भागेंगे, तब तक हमारा मार्केट बेरिश ही रहेगा। तो 41,000 के ऊपर बाइंग की जा सकती है और 41,000 पे ही सेलिंग भी की जा सकती है। बस कैंडल पे डिपेंड करता है कि 41,000 पे कैसा कैंडल बनता है, क्या रेड कैंडल बनता है या फिर ग्रीन कैंडल बनता है, दोनों डिपेंड है। उस बहुत ही इंपॉर्टेंट लेवल है आपका 41,000। नीचे की तरफ अगर मार्केट थर्टी नाइन फोर्टी थाउजेंड को ब्रेक करता है तो पहला तो 39,500 पे जाएगा, और अगर 39,500 को ब्रेक करता है तो मार्केट बहुत नीचे जाएगा, बहुत नीचे मतलब बहुत नीचे। और <clears throat> देखेंगे तो मार्केट फंसा हुआ है, अगर आप देखेंगे ध्यान से तो मार्केट अभी वही बॉक्स में फंसा हुआ है जो बॉक्स में इसको होना चाहिए। सो, नीचे की तरफ भी एक रेंज है। सो, कल का मार्केट अगर ट्रेंडिंग हुआ, जो फ्राइडे के दिन ज़्यादा होता नहीं है, सो, बहुत ही अच्छे मूव्स आएंगे। अगर इसको ब्रेक करता है तो और नीचे जाएगा, इसको ब्रेक करता है तो ऊपर जाएगा, फिर अगर इसके नीचे जाता है तो और नीचे जाएगा, और आपका ऊपर की तरफ कोई ऊपर की तरफ ज़्यादा नहीं जाना चाहिए क्योंकि मार्केट का डाटा जो है कॉल वाइज ज़्यादा है। सो, नीचे की तरफ कुछ लेवल्स आ रहे हैं तो हम ज़्यादा पुट के बारे में सोचेंगे। प्लस अगर यहीं पे अगर बाई ऑन डिप्स हो सकता है, बस आपको कैंडल चाहिए, कैंडल कैसा बन रहा है, कैंडल बना बुलिश, डाटा है पॉजिटिव, आपको बाई करना है। सिंपल सी स्ट्रैटेजी है, आपको डाटा सीखना पड़ेगा कि डाटा क्या बोल रहा है। ये मैं फॉलो करता हूँ, यहाँ पे डाटा एनालिसिस का भी कोर्स है जिसको चाहिए, ठीक है। सो, अगर आप इंडेक्स में जा रहे हैं जो दुनिया का सबसे ज़्यादा ट्रेड होने वाला इंडेक्स है, तो आपको पता होना चाहिए कि जो उसको चला रहा है वो कौन से पोजीशन में है, कौन से साइड है। और अभी हमें साफ साफ दिख रहा है कि ये अभी अभी लोग ये लोग बेरिश साइड साइड है, ठीक है। सो ये आपका बैंक निफ्टी का लेवल्स है, बेरिश है। देखते हैं कल क्या होता है। 41,000 के ऊपर आप देख सकते हैं बाई के लिए, 41,000 के ऊपर हम देखेंगे सेलिंग के लिए, और नीचे के जो लेवल्स है चालीस हज़ार, चालीस हज़ार के नीचे सेलिंग। एक और अगर स्कैल्पिंग स्ट्रेटेजी आप खोज रहे हैं, स्कैल्पिंग लेवल्स खोज रहे हैं, देखो अगर मैं चाहूँ ना तो आराम से मैं बोल सकता हूँ कि भाई टेलीग्राम पे कि ये लो ये लो ये लो, लेकिन सेकंड्स में होता है, मतलब छह सेकंड, आप समझ रहे हो, दस सेकंड में जब तक मैं बोलूंगा तब तक निकल चुका होगा वो। सो, आपको खुद से सीखना ही पड़ेगा। मैं कोई होल्ड नहीं करता हूँ, मैं कोई hundred points three hundred points capture नहीं करता हूँ, फिफ्टी पॉइंट्स जितना मिले वो फ्लो फ्लो में जितना हमें मिल गया बहुत खुश रहता है मुझसे, ठीक है। तो मैं वो कर नहीं सकता, मैं सबको बता सकता हूँ कि डाटा क्या है, मार्केट व्यू क्या है टेलीग्राम पे, तो आप टेलीग्राम को ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है। देखिए आज मेरा ट्रेलिंग असल बार बार हिट हो रहा था, फिर भी हम लॉस में नहीं गए। मार्केट में सबसे इंपॉर्टेंट है कैपिटल प्रोटेक्ट करना। जैसे ही आप 500, 400 प्रॉफिट में आए, वहां पे ट्रेलिंग एसएल यूज कीजिए, मैं कभी लॉस नहीं लेता। एक बार मैंने अगर 300 का प्रॉफिट देख लिया वन लॉट में, तो फिर वहां पे एसएल नहीं लेना है, ट्रेलिंग एसएल हिट होने दो। आज बहुत बार हिट हुआ, थ्री टाइम्स हिट हुआ, आप लाइव स्ट्रीम देखना, एंड फिर भी हमने लॉस नहीं किया, ठीक है, प्रॉफिट में ही निकले फोर एंड ब्रेक इवन, वो जिसमें मेरा सिक्सटी थाउजेंड फंड है। मैं आपको बता रहा हूं कि एक लॉट में कैसे पॉइंट कैप्चर करते हैं, एक लॉट में कैसे टू थाउजेंड से थ्री थाउजेंड प्रॉफिट कमा सकते हैं सिर्फ वन लॉट से। सो, ये आपके सामने ऑर्डर बुक है, स्टूडेंट्स का ऑर्डर बुक है, और क्या ही चाहिए, ठीक है। सो मॉर्निंग में लोग सारे नौ बजे से पहले प्रॉफिट कर लेते हैं। आइए और जानते हैं निफ्टी का जानते हैं, ठीक है। सो निफ्टी में भी सेम स्ट्रैटेजी होगी, निफ्टी भी <clears throat> निफ्टी का डाटा क्या है, निफ्टी का डाटा सेम ही होगा और क्या। ओके, सो निफ्टी हल्का सा बुलिश है सेवेंटी थाउजेंड सिक्स हंड्रेड पे, जहां पे इसने क्लोजिंग की है वहां पे हल्का सा सपोर्ट नजर आ रहा है, ठीक है। सो यहाँ पे जहां पे इसने सिक्स हंड्रेड के ऊपर क्लोजिंग की है तो अच्छी बात है, लेकिन प्रॉब्लम क्या है कि प्रॉब्लम है ये है कि निफ्टी ऊपर जा नहीं सकता, दम नहीं है निफ्टी में, निफ्टी में दम नहीं है, इसको बहुत दम लगाना पड़ेगा। यहाँ पे जो प्राइस एक्शन सब रेजिस्टेंस नजर आ रहा है वो ये वाला है सेवनटीन थाउजेंड सेवन थर्टी के आसपास। निफ्टी को बहुत जोर लगाना पड़ेगा क्योंकि जो अदानी एंटरप्राइज है वो निफ्टी को दे रहा है धोखा, सेंसेक्स इसको आउट परफॉर्म कर रहा है। सो अदानी का भी अलग ही मामला चल रहा है, वो तो मतलब क्या ही बोले, मतलब जाने दो। सो यहाँ पे क्या हो सकता है, यहाँ पे आपका एक अगर किसी को क्लीन बाई करना है तो सेवनटीन थाउजेंड सेवन फिफ्टी के ऊपर बाइंग की जा सकती है सी साइड, ठीक है। इन द मनी में काम करें, ज्यादा प्रॉफिट मिलेगा, ज्यादा पॉइंट्स मिलेंगे। मेरे सारे स्टूडेंट्स इन द मनी में काम करते हैं। नए लोग, बिगिनर लोग पता नहीं ओटीएम में क्यों जाते हैं, जब वो सही होते हैं तो कम पॉइंट्स मिलता है, जब गलत होते हैं तो ज्यादा डीके हो जाता है। सो हमेशा इन द मनी में काम करें, ज्यादा बेटर रहेगा, ठीक है। तो यहाँ पे सेवनटीन थाउजेंड सेवन फिफ्टी के ऊपर बाइंग की जा सकती है और सेवनटीन थाउजेंड फोर फिफ्टी के नीचे सेलिंग की जा सकती है। ये आपके कुछ लेवल है निफ्टी में, ये लेवल निकल के आ रहा है निफ्टी में। प्लस यहाँ पे आप स्कैल्पिंग भी कर सकते हैं इसके नीचे 500 के नीचे। तो ये आपका निफ्टी के लेवल्स हैं। ये भी इसने भी एक इनसाइड बार बनाया है, जी हाँ इनसाइड बार बनाया है, तो आप इनसाइड बार का भी देख सकते हैं लेवल्स। सो ये आपका इनसाइड बार ऊपर वाला और ये हुआ आपका नीचे वाला, तो ये भी आपको मैंने बता दिया, ठीक है। सो <clears throat> डाटा नेगेटिव है, यूएस मार्केट पॉजिटिव है, कुछ रिलीफ मिले शायद, या फिर रात भर में यूएस मार्केट भी नेगेटिव हो जाए तो फिर तो और पी पी ही होगा, ठीक है।
तो ये आपका निफ्टी bank nifty analysis है। कोई भी डाउट हो आप नीचे कमेंट सेक्शन में कर सकते हैं। आइए कुछ स्टॉक्स जान लेते हैं। तो पहला स्टॉक है हमारा जील, जील एंटरटेनमेंट। तो यहाँ पे इनसाइड बार बना है, अगर ये 224 के ऊपर जाता है, क्लोजिंग कर देता है पाँच मिनट का कैंडल, तो आप बाइंग कर ले जा सकते हैं। टारगेट होगा 228। नीचे की तरफ अगर ये 218 को ब्रेक करता है, 218.50 को, तो आप 214 को भी देख सकते हैं और उसके नीचे भी देख सकते हैं। डाउन ट्रेंड में है तो ज़्यादातर हम नीचे की तरफ फोकस करेंगे। ओके, सो अगला स्टॉक है विप्रो। विप्रो ने यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे विप्रो ने ब्रेकआउट किया है डेली टाइम फ्रेम पे और विप्रो हमारा जा सकता है ऊपर की साइड की तरफ। सो विप्रो हम सोच रहे हैं अगर ये 410 को क्रॉस करता है तो आप इसमें बाइंग के लिए जा सकते हैं। ट्रेंड लाइन का एक ब्रेकआउट हुआ है, IT stock strong दिख रहे हैं। मैंने तो IT वीज लिया है, मैंने वीडियो बनाया कि कैसे इन्वेस्टमेंट करते हैं इंडेक्स फंड में, ईटीएफ में, उसका भी वीडियो आपको नीचे मिल जाएगा। अगला स्टॉक है रिलायंस। सो रिलायंस मेक और ब्रेक लेवल पे है। यहाँ पे रिलायंस बार बार रिजेक्शन दे रहा है। अगर रिलायंस 2310 को ब्रेक करता है तो हम 2300 देख सकते हैं। 2300 को ब्रेक करेगा तो हम 2280 भी देख सकते हैं रिलायंस में। अगर इसको ऊपर जाना है, बार बार जो रिजेक्शन कर रहा है, क्या रिलायंस में एक स्विंग trading बन रहा है यहाँ पे? अगर ये कुछ इस प्रकार से डबल बॉटम बनाएगा तो हम इसमें जा सकते हैं 2380 के ऊपर। 2380 के ऊपर हम रिलायंस में जा सकते हैं। Disclaimer है कि ये स्टॉक मेरे पोर्टफोलियो में है, बहुत बड़ा कंपनी है तो जब भी गिरता है मैं ले लेता हूँ और, और भी इसमें ऐड किया जाएगा। सो ये आपके कुछ स्टॉक्स है, निफ्टी bank nifty analysis है। एंड uh, यही है दोस्तों कि स्कैल्पर हूँ मैं तो क्या बोलूँ, टेलीग्राम पे मैं सिर्फ डायरेक्शन दे सकता हूँ कि भाई ये डायरेक्शन है, सब डाटा खुद से सीख सकते हैं, कोई OI Pulse की जरूरत नहीं है। बहुत सारे फ्री वेबसाइट्स आते हैं और trading ठीक हो गया आपका, निफ्टी डॉट इन हो गया। सो बहुत सारे फ्री वेबसाइट्स हैं, आप इसको चेक कर सकते हैं। So thank you for watching and see you in the next video.